लेकिन यार कल जो भारत और अफगानिस्तान के बीच दिल्ली में मैच खेला जाना है उसकी बात कर लेते हैं। आज टीम इंडिया ने प्रैक्टिस भी की है, लेकिन इस प्रैक्टिस सेशन से बड़ी खबर एक आ रही है। ये बड़ी खबर क्या है आपको बता देते हैं। रोहित शर्मा के पैर में बॉल लग गई।
हाय भगवान।
प्रैक्टिस के दौरान लगी बॉल, ये ठीक नहीं हो रहा है। रोहित तेज दर्द में दिखाई दिए और रोहित ने जल्दी से अपनी प्रैक्टिस भी खत्म कर ली कि भैया दर्द हो रहा है, पहले मैं थोड़ा रेस्ट ले लेता हूं, और फिर वो वापस लौट गए। ये हुआ रोहित शर्मा के साथ। I am just hoping कि ऐसा कुछ बड़ा ना हुआ उनके साथ। और यहां पर एक काम करते हैं कि कपिल भाई भी जो है हमारे साथ जुड़ गए हैं, तो वो आपको बताएंगे कि क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ है और मैच की प्लेइंग इलेवन क्या कह सकती है। इस सब, इस सब पर हम बात करेंगे। पांच बड़ी बातें हैं तो आपको बताएंगे कि क्या बड़ी बात है। Kapil ji, over to you.
बिल्कुल, देखिए जो तीन नेट्स हैं उसमें बीच वाले नेट्स पर रोहित शर्मा बल्लेबाजी कर रहे थे और जो दिल्ली के नेट बॉलर हैं उनकी बॉल काफी तेज बॉल थी, वो रोहित शर्मा को आ, लेफ्ट पैर में आके घुटने के ऊपर आके लगी। बहुत डिस्कम्फर्ट में रोहित शर्मा दिखाई दिए उस वक्त, काफी विजिबल पेन में दिखाई दिए और उनको रोकनी पड़ी बल्लेबाजी थोड़ी देर के लिए।
I am sure.
मुझे लगता है करीब दो से तीन चार मिनट तक उन्होंने बल्लेबाजी उस दौरान नहीं की। हालांकि अच्छी खबर ये थी कि उसके बाद भी रोहित ने बैटिंग की, ऐसा नहीं कि उसके तुरंत बाद वो बॉल लगी और चले गए, उसके बाद भी रोहित ने बैटिंग की, आ, कुछ आठ दस बारह बॉल उन्होंने खेली उसके बाद भी, तब वो बाहर गए और उसके बाद फिर वो आ, नेट से चले गए। तो हम उम्मीद यही कर रहे हैं कि आ, बॉल जो लगी उनको, जो थोड़ी चोट लगी वो बहुत गंभीर तो नहीं है, ये तय है, क्योंकि उसके बाद भी उन्होंने बैटिंग की है। लेकिन हाँ, डिस्कम्फर्ट में ज़रूर वो दिखाई दिए और उसके बाद ज़्यादा गेंदबाजी उन्होंने फेस नहीं की उसके बाद। और जो नेट बॉलर बॉलिंग कर रहे थे, अच्छी तेज़ निप के साथ गेंदबाजी कर रहे थे, अच्छी तेज़ गेंदबाजी कर रहे थे।
But कपिल जी, जो मतलब और कौन-कौन से हमारे इंडिया के बैट्समैन हैं और कौन-कौन लोग जो हैं वो प्रैक्टिस करने के लिए आए थे, थोड़ा उसके बारे में बता दीजिए प्लीज।
तो भाई
कौन कौन आया था ये भी आपको बता दूं। रोहित शर्मा आए थे, श्रेयस अय्यर आए थे और ईशान किशन आए थे, शार्दुल ठाकुर थे, रविंद्र जडेजा थे और सूर्य कुमार यादव थे।
हम्म, ओके, ओहो,
ये कुल छः खिलाड़ी आए थे, यानी पिछले मैच में जो तीनों जीरो पर आउट होने वाले थे वो तीनों पहुंचे थे। तो कहते हैं ना, कंपार्टमेंट जब आती है तो छुट्टी के दिन भी पढ़ाई करनी पड़ती है, तो ये वो वाली स्थिति दिखाई दी।
ओके जी,
लेकिन जोक सपाट, काफ़ी देर तक बल्लेबाजी की तीनों ने। आ, अभी मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो तीनों जीरो पर आउट हुए थे। हाँ। काफ़ी देर तक बल्लेबाजी की, खासतौर पर ईशान किशन ने मुझे लगता है करीब करीब एक घंटे के आसपास का नेट उन्होंने किया है।
अरे बाप,
रोहित शर्मा ने भी काफ़ी देर तक, करीब पैंतीस चालीस मिनट तक बल्लेबाजी की और श्रेयस अय्यर ने भी काफ़ी देर तक बल्लेबाजी की। तो रोहित अच्छे टच में दिखाई दिए, वो बॉल लगने से पहले कुछ बड़े शॉट उन्होंने लगाए और कोटला का मैदान जिस तरीके से है, चार सौ उनतीस जिस तरीके से बने थे, तो मुझे लगता है कि एक बड़ा स्कोर आने जा रहा है। रोहित शर्मा की एक बड़ी इनिंग आ सकती है, अच्छे टच में वो दिखाई दे रहे हैं।
नहीं आप एब्सोल्युटली कपिल भाई, लेकिन।
जी।
Zee News.